हेलो दोस्तों, व्हाट्सअप, आपका भाई दोबारा से हाजिर है अपने एक न्यू वीडियो के साथ। तो आज के वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि आप कैसे एम आई phones के O T G problem को फिक्स कर सकते हो। तो देखो, जितने भी एम आई phones होते हैं ना, उनमें आपको O T G का ऑप्शन पहले से नहीं दिया जाता है, आपको ये ऑप्शन को खुद से इनेबल करना पड़ता है। तो आप ये कैसे कर सकते हो, आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने जा रहा हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। मैं हूँ आशीष और आप देख रहे हैं Teach Box.
तो यहाँ पर मैं अपने फ़ोन के स्क्रीन पे आ चुका हूँ। तो अब आपको क्या करना है, आपको सेटिंग में जाना है, ठीक है। सेटिंग में जाने के बाद आपको अबाउट फ़ोन में जाना है एंड then आपको देखना है कि M I U I version वाला ऑप्शन कहाँ पर है। तो उसको देखने के बाद आपको उसको पाँच से छः बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपका डेवलपर ऑप्शन ओपन हो चुका है, मतलब कि इनेबल हो चुका है। तो आपको बैक जाना है एंड then आपको एडिशनल सेटिंग ढूंढना है और उस पर जाना है। एडिशनल सेटिंग में आ जाने के बाद आपको डेवलपर ऑप्शन ढूंढना है। तो देखिए ये ऑप्शन यहाँ पर है, तो मैं अभी इस पर चला जाता हूँ। डेवलपर ऑप्शन में आने के बाद आपको ढूंढना है यू एस बी डबिंग का ऑप्शन एक होगा, आपको उसको ढूंढना है और उसे इनेबल कर देना है। तो चलिए इसे इनेबल कर देते हैं। तो देखिए ये O T G वाला ऑप्शन था, तो ये इनेबल हो चुका है। तो चलिए ओके कर देते हैं। तो अब आप जब भी O T G का फ़ोन में यूज़ करोगे तो O T G अपने आप फ़ोन से कनेक्ट हो जाएगा।
तो अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी होगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मस्त रहो, बिंदास रहो।